नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमर और स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में, जहां पे हम बात करने वाले हैं 2023 Maruti fronx के बेस वेरिएंट के बारे में, यानी कि sigma variant के बारे में। सबसे बेस वेरिएंट है और काफ़ी सारे फीचर्स आपको इसके अंदर देखने को मिलते हैं। आफ्टर मार्केट जाने की आपको ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मात्र थोड़ा सा खर्चा करके आप इस गाड़ी को डेल्टा में कन्वर्ट कर सकते हैं। देख ही सकते हैं इसके अंदर अभी कोई भी मॉडिफिकेशंस नहीं हो रखी है, ना ही कोई एसेसरी लगी हुई है। तो कंप्लीट आज की इस वीडियो में मैं आपको इसके सारे फीचर्स बताने वाला हूँ, क्या इसकी एक्स शोरूम कीमत है, कितनी इसकी ऑन रोड प्राइस है, और जो कलर है वो भी इतना शानदार है कि बेस वेरियंट में पता नहीं चल रहा है कि जो इसके ORVMs हैं वो ब्लैक कलर के हैं। मैचिंग मैचिंग यहाँ पर सब कुछ हो रखा है। तो सबसे पहले बात करते हैं इंजन स्पेसिफिकेशंस के बारे में। इस गाड़ी के अंदर आपको मिलता है 1.2 लीटर का 4 cylinder naturally aspirated petrol engine, जो कि प्रोड्यूस करता है 88 bhp की पावर और 113 Nm का टॉर्क। अगर बात करें हम सेफ्टी की, तो गाड़ी के अंदर आपको 2 airbag, ABS, EBD, traction control, brake assist, ये सभी फीचर्स जो हैं वो गाड़ी के अंदर मिलते हैं। अभी सबसे पहले बात करते हैं फ्रंट प्रोफाइल के बारे में। तो यहाँ पे ऊपर की साइड आपको गाड़ी के अंदर जो इंडिकेटर्स हैं वो मिलते हैं और नीचे की साइड आपको हेलोजन हेडलाइट्स मिलती हैं जो कि प्रोजेक्टर के अंदर है। और बेस वेरिएंट के अंदर ही आपको गाड़ी में जो फ्रंट की ग्रिल है वो क्रोम फिनिशिंग में यहाँ पे दी गई है और देख सकते हैं यहाँ पे जो लोगो है वो भी क्रोम फिनिशिंग में आपको दिया गया है। बात करते हैं साइड प्रोफाइल के बारे में। तो बेस वेरिएंट में भी आपको टायर प्रोफाइल काफ़ी अच्छी दी गई है, 195/60 R16, और व्हील कैप्स आपको यहाँ पे दिए गए हैं बेस वेरिएंट में। गुडियर के टायर आपको मिलते हैं, फ्रंट के दोनों टायर्स में आपको मिलते हैं डिस्क ब्रेक और रियर टायर में मिलते हैं ड्रम ब्रेक्स। अब क्योंकि बेस वेरिएंट है तो आपको फेंडर पे जो इंडिकेटर है वो मिलता है और जो ये ORVMs हैं ये आपके आप देख सकते हैं ब्लैक कलर की फिनिशिंग में है। अब आपको दिखाता हूँ एक बार साइड प्रोफाइल। तो साइड प्रोफाइल से आप गाड़ी को देखिए, जो क्लैडिंग है वो आपको कम्प्लीटली यहाँ पे दी गई है, काफ़ी सही चीज़ ये यहाँ पे है। और जो गाड़ी के अंदर आपको मिलते हैं डोर हैंडल्स, वो भी आपको ब्लैक कलर की फिनिशिंग में मिलते हैं। अब ये कलर का कॉम्बिनेशन ऐसा है कि जब आप ध्यान से देखेंगे तभी आपको पता चलेगा। बेस वेरिएंट लेने वालों के लिए ये कलर सबसे ज़्यादा बेस्ट रहने वाला है। ऊपर की साइड आपको रूफ रेल्स जो है वो भी मिलती है मैट फिनिशिंग के अंदर और पीछे की साइड आपको दिया गया है शार्क फिन एंटीना। अब एक बार आप देखें यहाँ पे साइड प्रोफाइल की कंप्लीट लुक्स। कोई भी नहीं कह सकता साइड से देख के कि ये बेस वेरिएंट है, ना ही फ्रंट से देख के। बस अगर इसका कलर कोई और है तब आपको पता चल जाएगा इसके ORVMs को और डोर हैंडल्स को देख के। बाकी आपको ऐसा बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि बेस वेरिएंट है और बेस वेरिएंट के हिसाब से काफ़ी सारे फीचर्स आपको मिलते हैं। और 37 लीटर्स का आपको मिलता है इसके अंदर पेट्रोल फ्यूल टैंक और कंपनी का क्लेम है इस गाड़ी का माइलेज 20.79 किलोमीटर पर लीटर का 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ आती है। पीछे की साइड आप यहाँ पे देखिए, सेंटर में आपको दिया गया है हाई माउंट स्टॉप लैंप और बैक ग्लास के अंदर आपको डिफॉगर का जो ऑप्शन है वो भी मिलता है। और जो प्रोफाइल है, जो लुक्स हैं वो भी दिखा देता हूँ एक बार बैक से। इस तरीके की आपको प्रोफाइल मिलती है। बैक बम्पर में आपको यहाँ पे 4 रिवर्स जो पार्किंग सेंसर्स हैं वो मिलते हैं। दोनों साइड आपको रिफ्लेक्टर्स जो हैं वो दिए गए हैं। पीछे की साइड की फिनिशिंग को देख के भी आप नहीं कह सकते बेस वेरिएंट है। यहाँ पे आपको जो डुअल टोन फिनिशिंग है वो दी गई है। ऊपर आप देखिए गाड़ी का कलर, फिर ब्लैक कलर और फिर ये नीचे एक कलर जो लाइट कलर है वो दिया गया है।
बेस वेरिएंट के अंदर डिफोगर आना ये भी कोई मामूली बात नहीं है। अब दिखाता हूँ बूट स्पेस। 308 लीटर का, 308 लीटर का बूट स्पेस मिलता है। काफ़ी अच्छा बूट है। और ये जो सीट है इनको आप 60-40 स्प्लिट में भी फोल्ड कर सकते हैं। बाकी जो स्पेयर व्हील है वो भी आपको सेम प्रोफाइल का मिलता है, उसके अंदर भी यहाँ पे कोई कॉस्ट कटिंग नहीं हुई है। 195/60 R16। और इन सीट्स को फोल्ड करके आप अपना जो बूट स्पेस है उसको काफ़ी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। अब दिखाता हूँ आपको इस गाड़ी की की। बेस वेरिएंट के अंदर भी आपको सेंटर लॉकिंग का ऑप्शन मिलता है दोनों ही कीज़ के अंदर, और लॉक अनलॉक का जो बटन है वो मिलता है आपको। अब चलते हैं इंटीरियर की तरफ और इंटीरियर में चल के दिखाता हूँ कि क्या क्या चीज़ें आपको गाड़ी के अंदर मिलती हैं। बेस वेरिएंट में भी आपको इंटीरियर में काफ़ी सारे जो फीचर्स हैं दोस्तों वो मिलते हैं। देखिए आप फिनिशिंग इंटीरियर की, यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें आपको दी गई हैं। ये गाड़ी का ड्राइवर साइड डोर है, यहाँ पे आपको चारों ही पावर विंडोज़ के जो कंट्रोल्स हैं वो मिलते हैं और वन टच आप डाउन कर सकते हैं इस विंडो को और वन टच अप भी कर सकते हैं। बेस वेरिएंट के अंदर ये चीज़ होना कोई मामूली बात नहीं है, काफ़ी अच्छा फीचर है। डोर लॉक अनलॉक, और यहाँ पे फैब्रिक में आपको जो सॉफ्ट टच फिनिशिंग है वो दी गई है। नीचे की साइड आपको बोतल होल्डर का स्पेस मिलता है, डोर पॉकेट का स्पेस और स्पीकर का स्पेस मिलता है। म्यूजिक सिस्टम आपको इस गाड़ी के अंदर नहीं मिलता है। ये इस गाड़ी की फ्रंट की सीट्स हैं, यहाँ आपको दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट जो हैं वो दिए गए हैं। हाइट एडजस्ट करने का कोई भी ऑप्शन नहीं मिलता है आपको। सीट के अंदर लंबा सपोर्ट काफ़ी अच्छी है, काफ़ी अच्छी फैब्रिक सीट्स है, तो काफ़ी कंफर्टेबल होकर आप यहाँ पे बैठ सकते हैं। बाकी कॉम्बिनेशन आप देख सकते हैं, ब्राउन कलर की फिनिशिंग भी आप इसको नहीं कह सकते, ना ही आप चेरी कह सकते, थोड़ा मिक्स टाइप की फिनिशिंग है। और इस तरीके का आपको गाड़ी के अंदर जो इंटीरियर है वो मिलता है। और ड्राइवर के राइट हैंड साइड पे यहाँ पे आपको traction control, idle start stop, headlight leveller और ये एसी वेंट की फिनिशिंग है यहाँ पे आपको दी गई है। अभी बात करते हैं स्टीयरिंग के बारे में। तो गाड़ी का जो स्टीयरिंग है आपको टिल्ट एडजस्टेबल स्टीयरिंग मिलता है। स्टीयरिंग पर आपको कोई भी जो ऑडियो के कंट्रोल्स हैं वो नहीं मिलते हैं। और बैठते हैं अंदर, बात करते हैं MID के बारे में। तो ये MID display है, लेफ्ट हैंड साइड पे RPM meter, right hand side पे स्पीडोमीटर, सेंटर में एक डिजिटल डिस्प्ले जिसके अंदर आपको फ्यूल, टेम्परेचर, टाइम और साथ के साथ गाड़ी ट्रिप ए में कितनी चल चुकी है, ट्रिप बी में कितनी चल चुकी है, साथ ही साथ क्या एवरेज आ रहा है गाड़ी का, कितनी रेंज है, क्या डिस्टेंस टू एम्प्टी है, सभी चीज़ें दिखाती है गाड़ी। तो ये स्टीयरिंग है आपका, डी कट स्टीयरिंग है। यहाँ पे आपको क्रोम फिनिशिंग दी गई है। इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको गाड़ी के अंदर नहीं मिलता है, ना ही कोई आपको स्पीकर्स वगैरह मिलते हैं। ये आपको आफ्टर मार्केट लगवाने पड़ेंगे, वरना उसके अलावा और कोई भी काम कराने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ हैजार्ड लाइट का बटन, ये एसी वेंट, और नीचे की साइड यहाँ पे आप देख सकते हैं जो ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल है, जैसे कि आजकल मारुति की बलिनो के अंदर, Fronx और जो आपका ग्रैंड विटारा, उनके अंदर सभी के अंदर आपको यहाँ पे सेम फिनिशिंग सेम बटन्स का यूज़ किया गया है। यहाँ पे ये काफ़ी अच्छी चीज़ है और इनकी क्वालिटी भी काफ़ी सही है। नीचे यहाँ पे आपको एक 12 वोल्ट का जो चार्जिंग सॉकेट है वो मिलता है। यहाँ पे स्पेस है, यहाँ पे दो कप होल्डर्स का स्पेस है और 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन आपको गाड़ी के अंदर मिलता है। यहाँ पे आपको हैंड ब्रेक दिया गया है, कोई भी आपको यहाँ पे आर्मरेस्ट वगैरह नहीं मिलता है। और ये है इसका मैनुअल IRVM।
यहाँ पे आपको कोई भी वैनिटी मिरर नहीं मिलता है, फोल्डेबल आपको दिए गए हैं ग्रैब हैंडल्स। और ड्राइवर साइड आपको यहाँ पे नॉर्मल ये दिया गया है, इसके अंदर कोई भी टिकट होल्डर का स्पेस वगैरह आपको नहीं मिलता है। और यह है गाड़ी का ग्लोव बॉक्स, नॉर्मल स्पेस के साथ ग्लोव बॉक्स मिलता है। फिनिशिंग आप देख सकते हैं, ब्लैक कलर, ग्रे कलर, फिर एक और कलर, फिर एक कलर, चार कलर का जो कॉम्बिनेशन है वो यहाँ पे मिलता है। बाकी इस तरीके की फिनिशिंग है डैशबोर्ड की, build quality, fit and finish same आपको वही मिलती है जो बलेनो के अंदर मिलती है। तो ये फर्स्ट रो के फीचर्स थे। अब चलते हैं गाड़ी की सेकंड रो की तरफ और आपको वहाँ पे स्पेस दिखाता हूँ, साथ ही साथ क्या क्या चीज़ें दी गई हैं। ये गाड़ी का रियर डोर है। रियर डोर में भी आपको पावर विंडो का स्विच, यहाँ पे फैब्रिक में जो फिनिशिंग है वो दी गई है सॉफ्ट टच की। नीचे आपको बॉटल होल्डर का स्पेस मिलता है और यहाँ पे स्पीकर का स्पेस है। और ये गाड़ी की रियर की सीट है। यहाँ पे एक खास चीज़ है, रियर की सीट पे आपको 3 एडजस्टेबल जो हेडरेस्ट हैं वो गाड़ी के अंदर मिलते हैं बेस वेरिएंट में भी। और यही सेम चीज़ अब बलेनो के अंदर भी BS6 phase 2 में अपडेट हो चुके हैं, उसके अंदर भी आपको 3 एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलते हैं। अब बैठते हैं अंदर और आपको स्पेस दिखाता हूँ, क्योंकि स्पेस काफ़ी अच्छा मिलता है आपको। सेम वही आपको व्हील बेस मिलता है जो बलेनो के अंदर मिलता है। तो ड्राइवर साइड सीट मेरी हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट है, मेरी हाइट 5 फुट 11 इंच है, तो देख सकते हैं काफ़ी अच्छा यहाँ पे नी रूम मिल रहा है। पीछे भी आपको एक 12 वोल्ट का जो चार्जिंग सॉकेट है वो मिलता है। यहाँ पे स्पेस है मोबाइल रखने के लिए, यहाँ पे भी स्पेस है। स्पेस यूटिलिटी काफ़ी अच्छी है। बाकी 2 अडल्ट और एक छोटा बच्चा कंफर्टेबल होकर बैठ सकते हैं। ऊपर की साइड यहाँ पे रूफ में एक हेलोजन लाइट, पीछे भी आपको फोल्डेबल जो ग्रैब हैंडल्स हैं वो दिए गए हैं जो कि दोनों साइड मिलते हैं। राइट हैंड साइड पे यहाँ पे कोट होल्डर का जो हुक है वो भी दिया गया है। बाकी जब आप इस गाड़ी के रियर सीट पे बैठते हैं तो कुछ इस तरीके का आपको यहाँ पे डैशबोर्ड की फिनिशिंग, जो क्वालिटी है, जो लुक्स है वो मिलती है। स्पेस में आपको गाड़ी में अंदर कोई शिकायत नहीं होने की है। थोड़ा सा ये कह सकते हैं आपके नए कलर कॉम्बिनेशन के साथ गाड़ी मिलती है तो और भी ज़्यादा अपडेटेड ये गाड़ी फील होती है आपको। तो दोस्तों मैंने आपको Fronx के sigma variant के सभी फीचर्स दिखा दिए हैं, एक्सटीरियर के भी, इंटीरियर के भी, हर एक चीज़ डिटेल्ड में यहाँ पे एक्सप्लेन कर दी है। ऑन रोड कीमत है इस गाड़ी की गाजियाबाद उत्तर प्रदेश के अंदर 8,60,000 रुपये। बाकी ये कीमत अलग अलग सिटी के अलग अलग टैक्सेस के हिसाब से वेरी भी कर सकती है। और आपने देखा सभी फीचर्स मिलते हैं, सिर्फ आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम और स्पीकर्स जो है गाड़ी के अंदर वो इंस्टॉल कराने हैं। मुश्किल से आपका 20,000 रुपये खर्चा होगा और फिर आपकी गाड़ी ये कंप्लीट हो जाएगी। तो फीचर्स वाइज सेफ्टी के जो फीचर्स हैं, 3-3 एडजस्टेबल हेडरेस्ट, उन सभी चीज़ों के हिसाब से गाड़ी परफेक्ट है। तो दोस्तों ये आज की वीडियो थी, कैसी लगी आपको गाड़ी और वीडियो दोनों कमेंट करके आप बता सकते हैं। और अगर आपका कोई डाउट है तो वो भी आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। फिलहाल दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो एंड तक देखने के लिए thank you very much.